ये तो आप सभी जानते हैं कि जब हम एक घर को बनाते हैं तो हमें उसमें bedroom, drawing room, living room, kitchen, toilet, bathroom, पूजा घर, कार पार्किंग, ये सारी चीज़ें दी जाती हैं और ये हर कोई जानता है कि हाँ इन्हीं सभी चीज़ों को मिला के हमारा एक प्रॉपर घर बनता है। बट क्या आपको पता है कि इन सभी के जो साइज़ हमें रखते हैं वो क्या रखने चाहिए, एक एवरेज Standard size हमें क्या होने चाहिए हमारे लिए, ताकि हमें किसी भी तरह का कोई परेशानी ना हो, जैसे कि कुछ ना तो ज़्यादा कंजस्टेड फील हो, ना ही ज़्यादा ऐसा लगे कि हमने काफ़ी बड़ा साइज़ दे दिया है। अब ये चीज़ जो होती है, देखो अगर आप किसी इंजीनियर के माध्यम से अपने घर को बना रहे हैं तो वो ऑलरेडी प्लान कर ली होती है। बट क्या होता है कि अगर मान लो आप घर सिर्फ अपने किसी ठेकेदार के ऊपर डिपेंड हो रहे हैं या आप खुद ही अपने हिसाब से बना रहे हैं तो आपको ये साइज़ जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ ही साथ जो फ्रेशर सिविल इंजीनियर है उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, क्योंकि मैं आपको करीब 10 साइज या 10 ऐसी जगहों के बारे में बताने वाला हूँ, जैसे कि बेडरूम की जगह जो होती है वो क्या साइज़ होगी और कार पार्किंग, ये सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। बस अगर ये वीडियो अच्छी लगे आपको तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की प्रैक्टिकल वीडियोस आपको इसी चैनल पे मिलेंगी। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, मैंने कुछ यहाँ पे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो जो हमारे रूम, बेडरूम, लिविंग रूम सबके जो नाम है मैंने यहाँ लिख लिए हैं और बाकी जो साइज़ है। साथ ही साथ मैं यहाँ पे आपको बताता चलूँगा कि जो रिमार्क में आप देख रहे हैं, ये मैंने जो लिखा है, ये इसमें मैंने आपको ये कुछ ऐसी चीज़ें लिखी हैं जो आपको इसको नोट करके ध्यान में रखना है कि हाँ ये चीज़ें भी हमें होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे जो हमारा पहला सीरियल नंबर में रहेगा बेडरूम। देखो बेडरूम में क्या है ना कि एक अगर मैं स्टैंडर्ड या एवरेज साइज़ की बात करूं तो 10 फीट बाय 12 फीट का आपको एक बेडरूम का साइज़ रखना चाहिए, ठीक है। ये एक बहुत ही नॉर्मल और कह सकते हैं स्टैंडर्ड है। जैसे मान लो आपका घर ना तो ज़्यादा बड़ा है ना ही ज़्यादा छोटा है तो आप इसको रख सकते हैं। बाकी अगर मान लो आपके पास स्पेस काफ़ी ज़्यादा है तो बारह बाय चौदह का अगर आप एक रूम को रखते हो तो वो काफ़ी गुड रहेगा, अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर मैंने कुछ रिमार्क में इसी तरीके से लिखा है कि अगर कुछ चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है तो वो आप इस चीज़ पे भी जा सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे एडजस्टेड हमने लिख रखी है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ड्राइंग रूम की, जैसे कि कोई गेस्ट रूम या ड्राइंग रूम आप समझ सकते हैं, तो वो 10 बाय 12 का आप रखेंगे, ठीक है। इससे कम आपको बिल्कुल भी नहीं रखना है, ये तो मैं आपको एग्जैक्टली बोल ही रहा हूँ। बाकी अगर हम बात करें लिविंग रूम, देखो जैसे मान लो लिविंग रूम जो हमारा होता है, जिसको कुछ लोग डाइनिंग हॉल वगैरह भी कहते हैं, तो या हॉल वगैरह कहते हैं, तो जो लिविंग रूम रहेगा वो 12 बाय 14 का होगा तो काफ़ी ठीक रहेगा। देखो क्या रहता है, लिविंग रूम हमारा थोड़ा ओपन होना चाहिए, जिसमें हम अपना कोई भी सोफ़ा सेट डाल सकते हैं, कुछ लोग डाइनिंग टेबल भी डाल देते हैं और थोड़ा सा स्पेस रखता है, तो हमारे घर में जो बचा कुछ स्पेस होता है वो हमें लिविंग रूम में ही दिखाई देता है। तो यहाँ पर अगर मैं कहूँगा तो बारह बाय चौदह का एक साइज़ जो है वो काफ़ी ठीक है आपके रूम के लिए, जो कि लिविंग रूम रहेगा। बाकी अगर हम बात करें Kitchen की, देखो Kitchen यहाँ पे अगर मैं साइज़ आप देख रहे हैं सात बाय दस फीट का, ठीक है, ये सब फिट में है साइज़, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। सात फीट बाय दस फीट का आपको Kitchen का साइज़ रखना है। अभी यहाँ पे आपको ये चीज़ Kitchen में देखनी है, तो एक ही चीज़ यहाँ पे और बता दूँ आपको कि जो आपका Kitchen का साइज़ रहेगा वो इतना आप रखना कि जो हमारा जो स्लिप डालने के बाद जो हमें स्पेस बचता है वो पाँच फीट कम से कम होना ही चाहिए, इसीलिए यहाँ पे सात फीट रखा गया है। मैं थोड़ा साथ ही साथ बता भी देता हूँ, क्योंकि सात फीट अगर हम नहीं रखेंगे तो जो हम स्लिप दो फीट डालते हैं और उसके बाद जगह कुछ आपकी तीन फीट चार फीट बचती है तो थोड़ा कंजेस्टेड हो जाती है, जो कि कहीं ना कहीं गलत चीज़ है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे बात करें और चीज़ की, तो यहाँ पे जैसे आप देख रहे हो कि मिनिमम जो रहेगा उसका पचास स्क्वायर फीट एरिया हमारा होना ही चाहिए, ठीक है। जैसे ये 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 बिल्डिंग के जो स्पेस पैरामीटर होते हैं उसके अकॉर्डिंग है। जैसे मान लो ये जो मैंने साइज़ आपको बोला, ये तो एक समझ लीजिए कि एक Standard size है, लेकिन अगर कम से कम की बात करें, जैसे मान लो आपको कोई सौ स्क्वायर फीट का मकान, एक हज़ार स्क्वायर फीट का मकान है, तो उसमें आपकी कम से कम पचास स्क्वायर फीट की जगह जो होगी वो Kitchen के लिए आपको छोड़नी ही पड़ेगी। ये कम से कम की बात कर रहा हूँ, इससे कम कभी भी मत जाना। बाकी बात कर लेते हैं हम Toilet की। जैसे कि आप Toilet देख पा रहे हैं, तो अगर मैं Toilet की बात करूं तो यहाँ पे देखो हमारा जो साइज़ रहेगा वो साढ़े तीन फीट बाय चार फीट का रहेगा। ये Toilet तब है जब आपका एक सिंगल सिर्फ उसमें Toilet ही Toilet है, कोई बाथरूम अटैच नहीं है, सिर्फ आप उसमें चाहे इंडियन सीट दे रहे हैं या आपकी जो इंग्लिश सीट है वो दे रहे हैं, जो भी आप दे रहे हैं उसका साढ़े तीन फीट बाय चार फीट का रहेगा। अगर इसी साइज़ को अगर हम बात करें चार फीट बाय पाँच फीट का आप कर सकते हैं, अगर आपके पास स्पेस है तो वो काफ़ी ठीक रहेगा। बाकी अगर मैं बाथरूम की बात करूं तो चार फीट बाय पाँच फीट का बाथरूम का साइज़ जो रहेगा आपका सिंगल, वो एकदम ठीक है, इससे कम आपको नहीं देना चाहिए, क्योंकि देखो उसमें क्या होता है काफ़ी आपके आ, कपड़े वगैरह धुलते हैं तो उसमें क्या थोड़ा बहुत स्पेस आपको चाहिए ही होता है, तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है चार फीट बाय पाँच फीट का जो साइज़ मैंने आपको बोला है बाथरूम के लिए वो एकदम ठीक है। बाकी यहाँ पे अगर हम Toilet बाथरूम अटैच, अब ये जो हमने Toilet और बाथरूम बोले थे ये तो क्या थे, सिंगल थे, ठीक है, तो यहाँ पे आपने ये समझ लिए। लेकिन अगर हम बात करें अटैच की, क्योंकि जो कि आज, आजकल आप देख रहे हैं कि हर कोई रूम में अटैच बाथरूम Toilet कर रहा है या फिर कोई कॉमन Toilet बाथरूम भी बना रहा है, तो वो अटैच ही ज़्यादातर रखे जा रहे हैं घरों में। तो उसकी साइज़ की बात करें तो चार फीट बाय सात फीट का ये एकदम आपको आ, सही साइज़ बैठेगा, चार फीट बाय सात फीट का। इस चार फीट को कम नहीं करना, चाहे सात फीट को आप आठ फीट कर सकते हैं या पाँच कर सकते हैं चार को, लेकिन कम आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। बाकी अगर हम बाथरूम की हाइट की बात करें, ज़्यादातर लोग बार क्या करते हैं कि जो बाथरूम बनाते हैं, Toilet बनाते हैं या Kitchen को भी बनाते हैं, तो उसकी जो छत वो डालते हैं वो थोड़ा आ, मतलब बीच में डाल देते हैं और, और उसके बाद जो है उसके ऊपर का हिस्सा जो है वो बची कुची छत में स्टोर रूम बना देते हैं। बट यहाँ पे अगर मैं हाइट की बात करूँ तो सात फीट हाइट आपको मिनिमम रखनी ही पड़ेगी। सात फीट हाइट से कम आपको कभी भी आ, किसी भी Toilet की, बाथरूम की, Kitchen की हाइट नहीं रखनी चाहिए। यहाँ तक कि अगर मैं Kitchen को आपको सजेस्ट करूँ तो Kitchen की आपकी जो छत की हाइट रहेगी वो मेन छत जो रहती है, जिसमें हम अगर हाइट की बात करें तो करीब वो दस फीट, ग्यारह से दस फीट रहती रहती है मिनिमम, तो वो उतनी ही रखें, उससे कम ना रखें। तो यहाँ पे हमारी Toilet बाथरूम अटैच दोनों हो गई। अभी हम बात कर लेते हैं कि जो पूजा रूम होता है हमारा, उसमें हमें क्या साइज़ रखना चाहिए। देखो पूजा रूम जो रहता है ये कुछ चीज़ें डिपेंड रहती हैं। ज़्यादातर लोग बार क्या करते हैं कि जिन जिन लोगों को ज़्यादा बस ऐसा एक नाम तो एग्जाम्पल के तौर पे कहें तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको ज़्यादा विश्वास नहीं होता पूजा वूजा में, बस वो थोड़ी सी जगह छोड़ते हैं। बट कुछ लोग काफ़ी अपने घर में पूजा को बहुत महत्व देते हैं मंदिर को, तो फिर भी उनके लिए साइज़ बोलूँगा चार बाई छः फीट का, ठीक है। चार फीट बाई छः, चार फीट आपकी चौड़ाई रहेगी और छः फीट आपकी लंबाई रहेगी। ये जितनी भी इस साइड में लिखी है आपकी जो लेफ्ट साइड में, ये हमारी जो है ये चौड़ाई है और राइट साइड में जो भी है ये सब लंबाई है। तो जो लोग कंफ्यूज हैं वो यहाँ पे क्लियर कर लें अपना पहले ही। तो अगर इसकी हम पूजा रूम की भी हाइट की बात करें तो सात फीट आपको मिनिमम रखनी ही पड़ेगी, ठीक है। और पूजा रूम के ऊपर आपको स्टोर रूम नहीं देना चाहिए क्योंकि वो वास्तुशास्त्र के अनुसार ठीक नहीं है। तो मैं आपको ये भी बताता हूँ चलता हूँ। कार पार्किंग की बात करते हैं। कार पार्किंग देखो ये डिपेंड हर किसी के लिए जगह अलग हो सकती है, क्योंकि देखो सभी के पास अपनी जो ज़रूरत है वो अलग-अलग होती है। किसी के पास कार जो होती है वो छोटी होती है, किसी के पास जैसे फॉर्च्यूनर होती है, स्कॉर्पियो होती है, बड़ी गाड़ियाँ होती हैं। बट वहाँ पे मैं कहूँगा कि अगर मान लो आपकी कोई एक स्मॉल या नॉर्मल गाड़ी है, ठीक है, फोर, फोर सीटर जिसको बोल सकते हैं, तो वो आप दस बाय चौदह फीट की जगह को छोड़ सकते हैं, ठीक है। ये जगह आपकी होनी ही चाहिए इतनी, वरना इससे कम आप क्या रखोगे, क्योंकि दरवाजे खुलते हैं तो स्पेस को आपको चाहिए ही होता है। बाकी हम बात कर लेते हैं डाइनिंग रूम की, ठीक है। डाइनिंग रूम जिसमें आप आ, क्या करते हैं कि जैसे कि सब फैमिली लोग खाना खाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि एक टेबल लगी होती है और डाइनिंग होती है पूरी, ठीक है। तो वो देखो डिपेंड क्या करेगा, हर किसी के लिए फैमिली मेम्बर अलग हो सकते हैं, फैमिली पर्सन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं, कम हो सकते हैं, तो वो अपने हिसाब से फ्यूचर को सोच के रखेंगे। बट यहाँ पे मैंने बिल्डिंग के space parameter rules, space parameter जो लो होते हैं उससे मैंने सिटिंग एरिया की बात कर रहा हूँ। तो एक अगर कोई बंदा है तो 1.1 मीटर स्क्वायर एक बंदे के लिए सिटिंग एरिया छोड़ना चाहिए, यानी कि अगर हम बात करें तो 12 स्क्वायर फीट जो है जगह छोड़ी जाएगी एक बंदे के लिए, जो सिटिंग एरिया के पर्पज से छोड़ी जाएगी। तो यहाँ पे डाइनिंग रूम की यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो ये कुछ नोट्स थे या फिर रिमार्क में जो लिखे ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनमें आप चाहें तो थोड़ा साइज बढ़ा सकते हैं, बट इनको ध्यान में रखें। तो ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाई है ताकि आप जो है स्पेस पैरामीटर को थोड़ा सा ध्यान में रख के ही घर को बनाएं, चाहे वो एक इंजीनियर है या कॉन्ट्रैक्टर है या कोई एक मकान मालिक है। तो उम्मीद करूँगा कि आपको इन सभी से काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिली होगी। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन करिए ताकि हमें उससे मोटिवेशन मिले, और वीडियो को लाइक ज़रूर करना।